नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं RAM VYAS YADAV और आज मैं फिर से आप लोग के लिए MCQ क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि सभी क्वेश्चन निमी क्वेश्चन हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि ITI 2nd year के विद्यार्थी जो एग्जाम देने वाले हैं सीबीटी, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, लाभदायक साबित होगा। तो आइए दोस्तों क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले जितने भी नए विद्यार्थी इस चैनल पे होंगे, पहली बार विजिट कर रहे होंगे, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो कि वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। भाई चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्या जाता है कुछ नहीं जाता है। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि दोस्तों को भी लाभ मिल सके। तो आइए क्लास को शुरू करते हैं। आज आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा और आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन है कि रिंग गेज प्रायः किस प्रकार के होते हैं? रिंग गेज प्रायः किस प्रकार के होते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, प्लेन, सिलेंड्रिकल, टेपर, थ्रेड, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? रिंग गेज जो हमारा होता है सभी प्रकार का होता है, प्लेन सिलेंड्रिकल भी होता है, टेपर भी होता है, थ्रेड भी होता है, ये तीनों प्रकार के होते हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि 3 पॉइंट इनसाइड माइक्रोमीटर की त्रुटि किससे चेक की जाती है? 3 पॉइंट इनसाइड माइक्रोमीटर की त्रुटि किससे चेक की जाती है? ऑप्शन आपका सामने है, ring gauge, angle gauge, plug gauge, slip gauge. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर, करेक्ट आंसर जो हमारा होगा ring gauge. Option number A हमारा correct answer, right answer ring gauge. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि सीट की मोटाई की जांच किसके द्वारा की जाती है? सीट की मोटाई की जांच किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन आपका सामने है, wire gauge, slip gauge, plug gauge, snap gauge. तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर, करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा वायर गेज। क्या होगा? Wire gauge. Option number A हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि मास्टर गेज की परिशुद्धता होती है। मास्टर गेज जो हमारा होता है उसका परिशुद्धता कितना होता है? ऑप्शन आपका सामने है, 0.1 इंच, 0.01 इंच, 0.001 इंच, 0.0001 इंच। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर, करेक्ट आंसर जो हमारा होगा 0.0001 इंच। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि किसी जॉब को कोन या टेपर को 5 मिनट से अधिक सूक्ष्मता से मापे जाने वाले उपकरण का नाम बताइए। किसी जॉब के कोन या टेपर को 5 मिनट से अधिक सूक्ष्मता से मापे जाने वाले उपकरण का नाम बताइए। ऑप्शन आपका सामने है, micrometer, sine bar, wire gauge, centre gauge. तो राइट आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा sine bar. Option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि गेज ब्लॉक की रिंगिंग विधि होती है, गेज ब्लॉक की रिंगिंग विधि होती है। ऑप्शन आपका सामने है, दो गेजों को आपस में एक साथ जोड़ने की क्रिया, दो गेजों की शुद्धता का अंतर, गेजों का उष्मा उपचार, गेजों की परिशुद्धता निकालना। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा, दो गेजों को आपस में एक साथ जोड़ने की क्रिया को हमारा जो होता है गेज की, गेज ब्लॉक की रिंगिंग विधि होती है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि गेज के लाभ होते हैं, गेज का लाभ क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, समय की बचत, समान संस्था पड़ता है, कम निरीक्षकों की आवश्यकता पड़ती है, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा उपयुक्त सभी। गेज की लाभ होते हैं, समय की बचत, समान संस्था पड़ता है, कम निरीक्षकों की आवश्यकता पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, इंस्पेक्शन गेज की परिशुद्धता होती है, इंस्पेक्शन की गेज की परिशुद्धता होती है। ऑप्शन आपका सामने है, zero point three inch, zero point zero zero three inch, zero point triple zero three inch, zero point four zero three inch. तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा zero point triple zero three inch, option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि बाहरी व्यास मापा जाता है, बाहरी व्यास जो हमारा डाया मापा जाता है वो किसे मापा जाता है? स्नेप गेज से, प्लग गेज से, फिलर गेज से, सेंटर गेज से। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा snap gauge, option number A हमारा correct answer right answer, snap gauge right answer है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, स्लिप गेज प्रायः किस धातु के बनाए जाते हैं? स्लिप गेज प्रायः किस धातु के बनाए जाते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, mild steel, tungsten carbide, spring steel, nickel chromium steel. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा tungsten carbide, option number B हमारे करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि स्लिप गेज का वह अंग जो स्लिप पैक के खराब फेस को नष्ट होने से बचाता है। स्लिप गेज का वह अंग जो स्लिप पैक के खराब फेस को नष्ट होने से बचाता है क्या होता है? ऑप्शन आपका सामने है, protector slip, protector gauge, protector packing, protector sleeve.
तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा protector slip, option number A हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि स्लिप गेजों को साथ साथ जोड़ने की क्रिया कहलाती है क्या? स्लिप गेजों को साथ साथ जोड़ने की क्रिया कहलाती है क्या? ऑप्शन आपका सामने है packing, ringing, heat treatment, reaming. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा रिंगिंग, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है गेज प्रायः किस धातु के बनाए जाते हैं? गेज प्रायः किस धातु के बनाए जाते हैं? ऑप्शन आपका सामने है cast steel, mild steel, high car high speed steel, tool steel. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा tool steel, option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। कौन सा होगा? Tool steel. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि ड्रिल पॉइंट गेज का कोण कितना होता है? ड्रिल पॉइंट गेज का कोण कितना होता है? 59 डिग्री, एक 118 डिग्री, 112 डिग्री, 73 डिग्री, यानी उनसठ डिग्री, 118 डिग्री, 112 डिग्री, 73 डिग्री। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा drill point gauge, drill point gauge का कोण कितना होता है? तो 59, ऑप्शन नंबर ए हमारा correct answer right answer, option number A. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर और आज का लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। चलिए वर्कशॉप गेज की परिशुद्धता होती है, वर्कशॉप गेज की परिशुद्धता होती है, ऑप्शन आपका सामने है zero point two five M M, zero point zero zero two five M M, zero point zero zero seven five M M, zero point zero zero nine five M M. तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा zero point zero zero two five M M, option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, option number B right answer correct answer. चलिए इसी के साथ आज का क्लास समाप्त होता है। Thanks for watching. जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ क्लास में बने रहें, इसी तरह आप लोग प्रतिदिन क्लास में बने रहें। और अगर आपको इसमें मोटिफाई कुछ करना है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि क्या मोटिफाई करना, उसमें मैं जरूर अमल करूंगा। तो चलिए दोस्तों थैंक यू, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय।